अपने विचारों को, अपने मन को, अपने तन को, अपने रिष्टों को और इस वातावरण को शुद्ध करेंगे देखिए, जब भी हम कोई थौट क्रियेट करते हैं, तो वो थौट हमें चार तरह से अफेक्ट करता है, हमारे उपर चार तरह से असर डालता है कैसे ध्यान से सुनेंगे, पहला, जो हम कोई भी थौट क्रियेट करते हैं, हमारी फीलिंग्स पर उसका असर पड़ता है जैसे मानिए, आप एक थौट क्रियेट करें, कि मैं बहुत सुखी हूँ, तो आपका मूर अच्छा होने लग जाएगा हों आप किसी मंदिर में जाते हैं, आप आश्रम में जाते हैं, आप कहते हैं वा, कितना च्छा मौहल है, कैसा लगता है यू create a thought, आपने thought create किया, कैसा महसूस हो रहा है दूसरा, जब कोई भी thought आप create करते हैं, उसका impact आपकी पूरी body एक-एक cell पे पड़ता है यानि उसी से आपका स्वास्थे बनता है या आप बिमार होते हैं तीसरा, हम कोई भी thought जब create करते हैं, तो अगर हमने वो किसी के लिए किया है, जो कि हम करते ही हैं किसी ना किसी के लिए तो वो उसके पास पहुचता है, उससे हमारे रिष्टे बनते और बिगड़ते हैं और चौथा, वातावरन जो भी thought हम create करते हैं, वो इस वातावरन में फैल जाता है और इस वातावरन को powerful या बनाता है